नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, झारखंड सरकार के द्वारा एक और गजट और नियमावली प्रकाशित कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं इसमें है गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा ये नियमावली जारी किया गया है। तो इसमें दोस्तों आपका जो गृह विभाग से संबंधित नियुक्ति है, चाहे वो कारा चालक हो, कक्षपाल हो, तमाम जो इसमें नियमावली में चेंजेज किया गया है इसके बारे में जानकारी देंगे। और इसमें ये भी बताएंगे कि इसमें जो आपका दोस्तों पहले एग्ज़ाम होता था, पहले आपका रिटन टेस्ट होता था, ठीक है, इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होता था। तो इसमें चेंज कर दिया गया है, इसमें पहले आपका फिजिकल होगा और उसके बाद रिटन टेस्ट होगा। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इसमें फिजिकल से संबंधित क्या प्रावधान है, उन्हीं के बारे में जो चेंजेज किया गया है उसके बारे में बताएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि इसमें फिजिकल टेस्ट जो होगा उसमें क्या मानदंड है और क्या क्राइटेरिया है, चलिए देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें शारीरिक योग्यता परीक्षा का मानक, यानी आपका क्या इसमें स्टैंडर्ड होना चाहिए फिजिकल टेस्ट के लिए, इसके बारे में दिया गया है। देखिए इसमें देख सकते हैं सामान्य वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग, ठीक है, के लिए ऊंचाई जो होना चाहिए वो 160 सेंटीमीटर होना चाहिए और सीने की माप जो है इक्यासी सेंटीमीटर। वहीं पे अनुसूचित जाति जनजाति के लिए जो हाइट रखा गया है वो है 155 सेंटीमीटर आपका मिनिमम होना चाहिए और सीने की माप 79 सेंटीमीटर, ठीक है। वहीं पे महिला अभ्यर्थियों के लिए 148 सेंटीमीटर की ऊंचाई रखा गया है। दौड़ जो होगा दोस्तों इसमें, यानी कक्षपाल कारा चालक में रनिंग, तो वो है छः मिनट में आपको 1600 मीटर दौड़ना है, यानी एक तरह से आर्मी में जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है लगभग वही रखा गया है, छः मिनट में 1600 मीटर पुरुष वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए। वहीं पे महिला अभ्यर्थियों के लिए रखा गया है आठ मिनट में 1600 मीटर का दौड़ दौड़ना पड़ेगा इसमें, ठीक है। इसमें हाई जंप भी रखा गया है, ऊंची कूद, जिसमें आप देख सकते हैं ये चार फुट आपको जंप करना है, जिसमें तीन अवसर दिए जाएंगे, यानी तीन चांस में आपको ये करना है, अन्यथा आप अनक्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। ये पुरुष वर्ग के लिए। और महिलाओं के लिए रखा गया है तीन फुट, ठीक है, इसमें भी तीन अवसर महिलाओं अभ्यर्थियों के लिए। लंबी कूद है, लॉन्ग जंप एक तरह से, जिसमें बारह फुट जंप करना है आपको, तीन अवसर दिए जाएंगे इसमें भी पुरुष वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए। और महिलाओं के लिए नौ फुट रखा गया है, इसमें भी तीन अवसर दिए जाएंगे महिला कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। गोला फेंक का भी इसमें रखा गया है, सोलह पाउंड का आपको गोला फेंकना है, ठीक है, जिसमें पंद्रह फुट तक आपको फेंकना है, इसमें तीन चांस दिए जाएंगे, यानी तीन चांस में आपको ये कंप्लीट करना है, अन्यथा आप फेल हो जाएंगे फिर पुरुष वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए। और महिलाओं के लिए रखा गया है दस फुट, ठीक है, इसमें भी तीन अवसर दिए जाएंगे महिलाओं के लिए। सोलह पौंड दोनों के लिए वेट समान रखा गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये है आपका झारखंड का जो कारा चालक संवर्ग नियमावली में बदलाव किया गया है और आपका फिजिकल स्टैंडर्ड में इन तमाम चीज़ों की जांच किया जाएगा, ये यानी ये आपको क्वालिफाई करना होगा तभी जाकर आप रिटन टेस्ट में शामिल हो पाएंगे।
और इसके बाद तब जाकर रिटन टेस्ट होने के बाद, मेडिकल के बाद फाइनल मेरिट आपका जारी किया जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों जो लोग तैयारी करना चाहते हैं अभी से अपने तैयारी को शुरू कर दें, क्योंकि इसी नियम पर ही आपका टेस्ट लिया जाएगा और पहले फिजिकल होगा। तो इसका नियमावली भी बन चुका है और बहुत जल्द ये जो है दोस्तों jssc को भेज दिया जाएगा और jssc के द्वारा इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा। यानी यानी नियुक्ति संबंधित जो भी व्यवस्था है बहुत जल्द इसमें प्रोसेस हो जाएगा और आगे इसका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, फॉर्म फिलअप का भी डेट आ जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.